Hello everyone, welcome to our YouTube channel अकांचा जी है सब आज मैं आप लोगों को एक माई का करेंट अफेयर कराओंगी एक माई से जितने भी important question हो सकते हैं वो कराओंगी उससे जुड़े fact बताओंगी मैंने अभी monthly का वो बनाया एक अप्रेल से लेकि 30 अप्रेल तक का question का आप लोग उसको देख लिजेगा revision हो जाएगा वैसे तो मैं daily current affair कराती हूँ लेकिन मैंने मन्थली का भी revision करवा दिया है तो फिर शुरू करते हैं अपना आज का current affair और अपना question देखते हैं तो शुरू करते हैं अपना एक माई का current affair तो हमारा पहला question है हाली में आयूश्मान भारत दिवस कब मनाया गया तो हाली में आयूश्मान भारत दिवस 30 अप्रेल को मनाया गया आयूश्मान भारत दिवस 30 अप्रेल को ही क्यों मनाया जाता है 30 अप्रेल 2018 को प्रधान मंत्री मोदी ने योजना सुरू की थी आयुश्मान भारत योजना सुरू हुआ था 30 अप्रेल 2018 को इसका ये सुरू क्यों हुआ ये गरीब के कल्यार के लिए उनके जीवन भीमा को लाब देने के लिए सुरू किया गया था आयुसमान भारत दिवस अब हम लोग अप्रेल के कुछ important day देख लेते हैं जो exam में पूसते हैं एक अप्रेल को RBI का स्थापना दिवस मनाया जाता है और एक अप्रेल को उडिशा दिवस उतकल दिवस मनाया जाता है दो अप्रेल को बिश ऑटिजम जाग रुकता दिवस मनाय जाता है पांच अप्रेल को अंतर राष्टी शमुद्री दिवस मनाया जाता है और पांच अप्रेल को ही अंतर राष्टी विवेग दिवस मनाया जाता है छे अप्रेल को विकार्ष और शांती के लिए अंतर राष्टी खेल दिवस मनाया जाता है साथ अप्रेल को उडान का अंतर राष्टी दिवस मनाए जाता है 14 आप्रेल को विश्व विश्व रिवाल अ को विश्व लिवण 7 अपेल को विश्व विराश्व सा नाया जाता है 22 अप्रेल को विश्व पृत्वी दिवस मनाया जाता है। 23 अप्रेल को विलियम सेक्सपियर की जहनती मनाया जाती है। 24 अप्रेल को राष्टी पंचायती राष्टी दिवस मनाया जाता है। 25 अप्रेल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। 28 अप्रेल को कार्यस्थल पर सुरच्छा और स्वास्त के लिए विश्षु दिवस मनाया जाता है। यह अप्रेल की कुछ important दे थे जो काफी important है आप लोग इसको एक्जाम में जरूर आता है आप लोग इसको याद रखिएगा। अगला question है हाली में किस IIT ने cyber सुरच्छा कॉसल कारिकरम शुरू किया है। के लिए आयाइटी बॉम्बे ने यू आई डी ए आई के साज़ेदादी किया है आयाइटी मद्रास ने दूद में मिलाओत का पता लगाने के लिए उपकरण विक्षित किया है आयाइटी रूडकी के विज्ञानिकों ने नए जीवा रोडी अडू आयाइटी आर 00693 की कोस्चन थे हैं अगला कोस्चन है हाली में भारत ने किस देश के साथ क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर पर नए वर्क प्लान पर हस्ताच्चर किया है तो यह कि जर्मनी के साथ भारत ने जर्मनी के साथ क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर पर नए वर्क प्लान का और यहां की कैरेंशी है यूरो अब कुछ important fact देख लेते हैं जर्मनी की पूरो चांसलर एंजला मरकेल को जर्मनी का सरोच सम्मान मिला है जर्मनी अपने अंतिम सेस तीन परमार सैंत्रों को बंद करेगा सर्वसे स्टारवजनिक परिवहन वाले सहरों की लिस्ट में वर्लिन सिर्स पर रहा है यूनस को सांती पुरसकार सेंजला मरकेल को सम्मानित किया गया है हांकी बिश्व कप 2023 जर्मनी ने जीता है तेस्वी पीटर्स बर्ग जलवाई हो वारता जर्मनी में हुई है यह जर्मनी के बारे में कुछ इंपोर्टन फैक्ट है आप इसको यार रखेगा अगला कोस्टन है हाली में प्रतिस्टिट गोल्डन ग्लोबल रेस की पूरी करने वाले पहले भारतिये बने हैं अविलास टामी जो है भारती नौ सेना के रिटार अधिकारी है अगला कोस्टन है हाली में किसी IAAI का मेधावी शिवा पुरसकार मिला है अब कुछ इंपोर्टन देख लेते हैं किसको कौन सा पुरसकार मिला है दलाई लामा को 64 साल बाद ब्यक्तिगत रूप से रेमेन मेक्सिस पुरसकार मिला है विद्यावालन को लता दिनानात मंगेसकर अवार्ड मिला है सबसे पहले लता दिनानात मंगेसकर अवार्ड पियम मोदी जी को मिला है उसके बाद आशा भोसले को मिला है और थर्ड नंबर पे विद्यावालन को मिला है वेटा पुरसकार पाने वाली पहली I.F. अधिकारी दीपी का मिश्रा बनी है उत्सा पतनायक को मैलकम आधिसेसिया पुरसकार 2023 से सम्मानित किया गया है प्रवासी भारती सम्मान से राज शब्रमन्यम को शम्मानित किया गया है अगला कोश्चन है हाली में किसने कारिगरों और बुनकरों को आत्म निर्भर बनाने के लिए हत करगा हस्त सिल्प पोर्टल लॉंच किया है अगला कोश्चन है हाली में नेशनल मेडिकल डिवाइस पॉलिसी के तहट कितने मेडिकल डिवाइस पार्क की अस्थापना की जाएगी अब ये चार पार्क हैं कोन तो ये चार पार्क है पहला है जो वो खोला जाएगा हिमाचल प्रदेस में। दूसरा है उत्तर प्रदेस में। तीसरा है मध्य प्रदेस में। और चोथा जो है वो तमिल नाडु में है। इन चार जगहों पे खोला जाएगा, medical device . यह एक्जाम के व्यू से काफ़ इंपॉर्टेंट कोस्चन आप लोग इसको याद करखेगा अगला कोस्चन है हाली में किस राजी को स्वच्छता के लिए हुद को से सम्मानित किया गया है उत्तर प्रदेश को अब हुद को क्या है इसका फुल फॉर्म हाउसिंग अर्बन डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन अब उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनव और यहां के प्रेज़न टाइम पे चीफ फिनिस्टर योगी आदित नत और अब उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ इंपोर्टेंट देख लेते हैं उत्तर प्रदेश सरकार ने अपने सभी सरकारी भी भागों में 100% इलेक्ट्रिक वहां रखने का लच्छ रखा है उत्तर प्रदेश में लखनाउं एंड हर्दोई में पिये मित्रा पार की लवा अभ्यारर में बागो का पहला फोटोग्राफ प्रमार में दर्ज किया गया है यह उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ इंपोर्टेंट था अगला कोस्चन है हाली में प्रधान मंत्री मोधी ने एफम कनेक्टी विटी को बढ़ावा देने के लिए कितने एफम ट्रा condemn किया है तो यह शिल्वासा में किया है सिल्वासा में प्रधान मंत्री मोधी ने नमोई मेडिकल एजुकेशन इंडिक स्ट इंस्टीूट का उद घ्टन किया है अगला question है हाली में RBI ने किसे City Union Bank के MD and CO के रूप में न्यूक्त किया है तो RBI ने न्यूक्त किया है N.C.O.D. को N.C.O.D. को नए MD और CO के रूप में न्यूक्त किया गए है अब RBI RBI की अस्थापना 1 अपरेल को 1935 में होती है इसलिए हर साल 1 अपरेल को RBI अस्थापना दिवस मनाया जाता है ये काफी important है अब हमेशा पूस्ता RBI के अस्थापना कब हुई अब हम लोग देख लेते हैं कुछ important MD और CO अब present time पे आज रखेगा RBI के governor है सक्तिकांस दास अब MD CO को देख लेते रास्चे सुरच्छा पैसा सच्चिवाले में सैनस अलाकार के रूप में संदीप सुन को न्यूक्त किया गया है टाटा इलेक्स ट्रानिक्स दोरा रधी ठाकोर को MD और CO के रूप में न्यूक्त किया गया है हिमाचार प्रदेस हाई कोट के कारवाहक मुख्य न्यूक्त की रूप में जज तरलोक सिंग्चोहान को न्यूक्त किया गया है मद्रास हाई कोट के अत्रिक न्यूक्त के रूप में जज बट्टू देवानन ने शपत लिया LIC ने Chief Investments Officer के रूप में रतना कर पटनाय को न्यूक्त किया है ये कुछ important MDRC होते याद रखिएगा क्योंकि एक्जाम में पूस्टते है अगला question है हाली में किसने reflection नामक नई किताब का लोकार पड़ किया है reflection नामक नई किताब का लोकार पड़ किया है ये बित्यमंत्री है निर्मला सीता रमर ने ये लिखा किसने था reflection नामक पुस्टक अगर पूछे का नामक पुस्टक कितने ने लिखा है तो नारायन बागुलने और इसका लोकार पड़ किया है निर्मला सीता रमर अगला question है हाली में कहा artillery regiment में पहली महिला अधिकारी का पहला बैच कमिशन किया गया है तो यह किया गया है चेन नहीं में अगला कुस्टन है हाली में किसने प्रोमोर्टिंग मिलिट्स इन डायेट बेस्ट प्रैक्टिसेज का अक्रॉस स्टेट एंड यूटी आफ इंडिया पुस्तक जारी की है अब नीती आयोग की अस्थापना 1 जनवरी 2015 में होती है इसकी अस्थापना किये थी प्रधान मंत्री मोदी ने इसका हेड़कॉर्टर है निव डेली में और इसके प्रेज़ेंट टाइम पे चेयर मैं है पेम मोदी और इसके वाइस चेयर मैं सुमन वैरी और निती आयोग की अस्थापना 1 जनवरी 2015 में होई थी यह इंपोर्टेंट पूस्ता है निती आयोग का अस्थापना को हुआ था अगला कोश्चन है हाली में केंद्री केंविनेट ने देश में कितने नर्सिंग कालेजों के अस्थापना की मंजूरी दी है तो यह दी है 157 कालेजों को इसका एंसार है 157 वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा आज का करेंट अफेर्स हमापत होता है थैंक यू अब्रीवन